चलो देखो अब आप लोग इधर, आज हम लोग पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। और पिछले क्लास में थोड़ा सा डिस्कशन हुआ था ना इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर, आज कंप्लीट करेंगे इसको। हालांकि एक दिन में ये कंप्लीट नहीं होता है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सीखने में बाबू टाइम लगता है, पाँच सात दिन जब आप पढ़ोगे तब समझ में आएगा। और कैसे पाँच सात दिन लगता है वो जब आप पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। हाँ, पाँच सात दिन तब लगेगा जब आप इसको समझना चाहते हैं, बाकी एक दिन में ख़त्म हो जाएगा यदि आप इसको रटना चाहते हैं। क्या करना चाहते हैं? ये एक अच्छी बात है साइंस के लोगों के लिए, समझना बेहद ज़रूरी है। सबसे पहले सभी लोग हेडिंग डालिए, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। इसी को हम लोग इंग्लिश में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कहते हैं। सबसे पहले यहाँ पर दो वर्ड है, इसका मतलब हम समझ लें। विन्यास, इसका मतलब पहले समझते हैं। कल एक आदमी बता रहे थे विन्यास का मतलब क्या होता है, मतलब जी कौन बोले थे, याद की कौन थे, हाँ खड़ा कीजिए। हाँ, क्या होता है इन्नो? वितरण। चलिए बहुत बढ़िया, इसका मतलब होता है वितरण। अब देखो मेरा हिंदी थोड़ा कमज़ोर है, वो टबरगिनो होगा या कौन नो होगा आप चेक कर लीजिएगा, वही होगा ना। कभी कभी हर्षिकार, दीर्घिकार, हर्षुकार, दुर्घुकार, टबरगिनो, छोटकीनो, बरकीनो, इस सब में हमको कन्फ्यूजन होता है, तो आप मैनेज कर लीजिएगा उसको, ठीक है। विन्यास का मतलब होता है वितरण, या इसी का एक और मतलब सजावट भी होता है, अरेंजमेंट भी आप इसको कह सकते हैं। और दूसरा टर्म यूज हुआ है इसमें कौन चीज़, इलेक्ट्रॉनिक। अब इस सब में भी कन्फ्यूजन है, चंद्र होगा, आधा होगा, पूरा होगा, देख लीजिएगा। इलेक्ट्रॉनिक का मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन से है, और यदि हम दोनों वर्ड को मिला के बोलें तो इसी का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन और हिंदी में मत लिखा कीजिए, इलेक्ट्रॉन का वितरण या सजावट।
पिछले क्लास में आपको बोला गया था कि यदि किसी दवाई दुकान में आप जाते हो, पेट दर्द, मठा, माथा दर्द, सबका दवाई एक साथ रखा रहे, तो जो जिसके जिससे तुम दवाई मांगोगे वह दवाई कैसे देगा, बीच बीच से निकालेगा, खोजने में टाइम लगेगा। तो लोग क्या करते हैं, सब दवाई का अलग अलग खानी बना होता है और उससे उसमें स्पेशल दवाई उस, उसमें रहता है, आप मांगे तो आपको दे दिया गया। तो वह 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 व्यवस्थित करके दवाई को रखना ताकि हम आसानी से कभी भी ज़रूरत पड़ा तो कोई भी मेडिसिन निकाल सकते हैं। तो बाबू बिल्कुल उसी प्रकार से जिस तरह से दवाई को दुकान में सजा के रखा जाता है, बेंच को यहाँ पर क्लास में अरेंज करके रखा जाता है, उसी प्रकार इलेक्ट्रॉन भी व्यवस्थित तरीके से रहते हैं। कहाँ पर? तीन जगह, कक्षा में, उपकक्षा में और कक्षक में। तो हम लोग इलेक्ट्रॉन की जो सजावट देखेंगे, इलेक्ट्रॉन का जो वितरण देखेंगे, कहाँ कहाँ देखेंगे? कक्षा में देखेंगे, उपकक्षा में देखेंगे और कक्षक में देखेंगे। इसीलिए बाबू इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तीन प्रकार का होता है, कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, उपकक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास और कक्षक में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। यहाँ तक बात समझ में आ रही है? सुनिए अब, अब ये जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, मतलब इलेक्ट्रॉन का जो हम वितरण करेंगे, वह एक डेफिनिट रूल के अनुसार होता है, एक निश्चित नियम के अनुसार होता है। मतलब कक्षा में कहाँ कितना इलेक्ट्रॉन रहेगा, उपकक्षा में कहाँ कितना रहेगा, कक्षक में कहाँ कितना रहेगा, कैसे रहेगा, ये सब आप अपने मन से कुछ कुछ नहीं कर देंगे कि चलो ठीक है तुम पहला है, अच्छा तुम पहले आए, तुमको दस गो दे देते हैं, तुमको बीस गो दे देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप कक्षा में विन्यास देखिए या उपकक्षा में विन्यास देखिए या कक्षक में विन्यास देखिए, सभी में इलेक्ट्रॉन का वितरण या इलेक्ट्रॉन का विन्यास एक निश्चित नियम के अनुसार होता है। तो यदि हमको कोई कहे कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की परिभाषा क्या है, तो हम कहेंगे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। इसी को वर्गीकरण भी कह सकते हैं, वितरण, सजावट या वर्गीकरण। Distribution of electron in different orbits, in different sub orbits and in different orbitals according to definite rule is called electronic configuration. मतलब एक निश्चित नियम के अनुसार, मैं हिंदी में इसको रिपीट कर रहा हूं, एक निश्चित नियम के अनुसार कक्षा में या उपकक्षा में या कक्षक में इलेक्ट्रॉन का वितरण या इलेक्ट्रॉन का सजावट या इलेक्ट्रॉन का वर्गीकरण इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहलाता है। चूँकि इलेक्ट्रॉन चूँकि इलेक्ट्रॉन का वितरण तीन तरह से होता है, इसीलिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी तीन तरह का होता है। कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, उपकक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास और कक्षक में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अभी जो बात हम अभी बोल रहे थे वो सब अब आपको लिखना है। सबसे पहले आप ये बात नोट कर लीजिए, जैसे लिखा हुआ है वैसे नोट कर लीजिए। क्या कुछ अंतर भी है? कौन सही है? ये सही है या ये सही है? ये सही है ना? हमको भी लग रहा था। तो इसको थोड़ा माइंड मत कीजिएगा। अब कहीं आप पहला दिन आए और आपके दिमाग में आ गया कि सर का तो इलेक्ट्रॉनिक का स्पेलिंग है गलत है, तब आप तब आप CHEMISTRY नहीं पढ़ सकते हैं। एक्चुअल में हम लोग सब दिन इंग्लिश मीडियम में पढ़े हैं, इसीलिए हिंदी में कभी-कभी इस सब टाइप के चीज़ों में थोड़ी परेशानी होती है। तो उम्मीद करते हैं आप उसको समझा संभाल लेंगे, उसको आप चेक कर लेंगे। हालांकि नहीं होना चाहिए एज ए टीचर, ये हमें कमी है और हम कोशिश कर रहे हैं कि वो सब दूर हो जाए, लेकिन तुरंत में होगा नहीं, उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। अब ज़िंदगी भर इंग्लिश में पढ़े, अभी हिंदी में पढ़ा रहे हैं, तो थोड़ी सी परेशानी तो लाजमी है। हमको ये समझ में नहीं आता है कि सौ हर्षुकार काहे बनाया, सौ दीर्घुकार काहे बनाया, है कि नहीं रे? लेकिन हिंदी है भाई, इसीलिए हिंदी एक टफ लैंग्वेज है। इंग्लिश बेहद आसान होता है, तुम लोग इंग्लिश से भागते हो ना, इंग्लिश बहुत आसान होता है, हिंदी बहुत टफ। चलो लिखाना शुरू करें, नीचे एरो दीजिए और लिखिए। लिखेंगे, एक निश्चित नियम के अनुसार, एक निश्चित नियम के अनुसार कक्षा में, उपकक्षा में, कक्षा में के बाद कोमा दे दीजिएगा, उपकक्षा में या कक्षक में, एक निश्चित नियम के अनुसार कक्षा में कॉमा उपकक्षा में या कक्षक में इलेक्ट्रॉन का वितरण, इलेक्ट्रॉन का वितरण या इलेक्ट्रॉन की सजावट, इलेक्ट्रॉन का वितरण या इलेक्ट्रॉन की सजावट इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहलाता है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहलाता है। हो गया। पैराग्राफ चेंज करके लिखेंगे। चूंकि इलेक्ट्रॉन का वितरण, चूंकि इलेक्ट्रॉन का वितरण कक्षा में कॉमा उपकक्षा में तथा कक्षक में तथा कक्षक में होता है, इसीलिए इसीलिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसीलिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तीन तीन तरह के होते हैं। इसीलिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तीन तरह के होते हैं। एक नंबर लिखेंगे कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, एक नंबर कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, दूसरा नंबर उपकक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, उपकक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, और तीसरा नंबर कक्षक में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, कक्षक में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। हम लोग बाबू सबसे पहले किसको पढ़ेंगे? कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक का, इलेक्ट्रॉन का विन्यास क्या होता है। तो एक नंबर पुनः हेडिंग डालेंगे, लिखेंगे कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। जिनका क्लास छूटा हुआ है उनको भी एक एक बात समझ में आएगा, टोटल बात समझ में आएगा हंड्रेड परसेंट। और जो क्लास रेगुलर किए हैं उनको भी हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। लेकिन जो रेगुलर क्लास किए हैं उनका कॉन्फिडेंस का लेवल अलग होगा और जो रेगुलर क्लास नहीं किए हैं उनके कॉन्फिडेंस का लेवल कम होगा। ऐसा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि अभी हम तीन टर्म बार बार बोल रहे हैं, कक्षा, उपकक्षा और कक्षक। जो लोग ये तीन नाम सुने हैं सिर्फ, उनके कॉन्फिडेंस का लेवल थोड़ा कम होगा, और जो लोग कक्षा, उपकक्षा और कक्षक को पिछले कुछ क्लास में इतना डिटेल में बताया गया है उसको यदि जान रहे हैं तो उनके कॉन्फिडेंस का लेवल ऑटोमेटिक है वो हाई रहेगा। क्योंकि जो क्लास नहीं किए हैं, हम जब जब कक्षा, उपकक्षा और कक्षक बोलेंगे तो कक्षा उपकक्षा अर्थ तो सुना होगा, कक्षक अर्थ तो सुनता भी नहीं है जनरली अंडर टेन, तो उनके दिमाग में बार बार ये बात स्ट्राइक करेगा कि ये कक्षक क्या होता है। बोले थे ना पिछला दिन भी, परेशान नहीं होइए, देखिए यहाँ सब समझ में आ जाएगा। धीरे धीरे क्लास पीछे का जो लेक्चर है सब मेंटेन कर लीजिए, परेशानी नहीं होगी। तो सबसे पहला हमारा है कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। ब्रैकेट में इंग्लिश में जरूर लिख लेना, इसको हम लोग बोलते हैं orbit wise electronic configuration. Orbit wise electronic configuration. हो गया, लिख लिए। अब तुमको हम बोले थे ना कि जब भी तुम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखोगे एक निश्चित नियम के अनुसार लिखोगे, तो यहाँ पर जो नियम दिया वो नियम दिया बोर ब्यूरी ने। बोर और ब्यूरी दो साइंटिस्ट का नाम है, दोनों मिलके कुछ नियम दिया जिस नियम के तहत ही हम लोग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को लिखते हैं। तो इसका डेफिनेशन आप लिखेंगे, लिखिए, बोर ब्यूरी सिद्धांत के अनुसार, बोर ब्यूरी सिद्धांत के अनुसार, बोर ब्यूरी सिद्धांत के अनुसार अलग अलग कक्षा में, बोर ब्यूरी सिद्धांत के अनुसार अलग अलग कक्षा में इलेक्ट्रॉन का वर्गीकरण, इलेक्ट्रॉन का वर्गीकरण कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहलाता है। कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहलाता है। कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहलाता है। हो गया, लिख लिए। आगे देखिए, अब हमको ये समझना पड़ेगा कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का मतलब हम अलग-अलग कक्षा में इलेक्ट्रॉन को सजाएंगे। किस सिद्धांत के अनुसार? बोर ब्यूरी सिद्धांत के अनुसार। तब तो आपके लिए ये जानना बेहद खास हो जाता है ना कि ये बोर ब्यूरी सिद्धांत क्या है। तो हमारा अगला हेडिंग होगा स्टार लगा के बोर ब्यूरी सिद्धांत, बोर ब्यूरी स्कीम, बोर ब्यूरी सिद्धांत, बोर ब्यूरी स्कीम। लिख लिए यहां तक? देखो नो सुनो, बोर ब्यूरी सिद्धांत में ना चार बात कहा गया, ठीक है, और ये चार बात के तहत ही हम लोग पूरा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हैं। और चारों बात को हम एक साथ नहीं लिखेंगे, चारों बात को अलग-अलग पॉइंट पर हम लिखेंगे, ठीक है। एक एक करके पॉइंट आउट करते जाएंगे, कुछ कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, फिर आगे जाके फिर रूल आएगा, फिर कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, फिर आगे जाके रूल आएगा, फिर कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे। यानी हम लोग क्या करेंगे ना, वन बाय वन लिखते चलेंगे, ठीक है। तो लिखेंगे इस सिद्धांत के अनुसार, नीचे एरो दीजिए, इस सिद्धांत के अनुसार हाइफन दे दीजिए और पहला बात लिखिए, किसी भी परमाणु के कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या, अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या टू एन स्क्वायर के बराबर होता है, जहां एन जो है वह कक्षा की संख्या है।
अब देखो, इसका हम एक बात लिख लिए, ठीक है। एक बात लिखने के बाद अब हम इसका भी दूसरा पॉइंट नहीं लिखेंगे, पहले हम इसको समझ लेंगे, कुछ एग्जाम्पल लिख लेंगे, कुछ कॉन्फ़िगरेशन लिख लेंगे, तब हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। देखो अब आप यहाँ तक सब लोग पहुँच गए हो। ये बात पहले भी बताया गया था, आज भी बताया गया। अब इस बात को थोड़ा और बढ़िया से हम लोग सीखें। यदि सुनो बाबू, किसी को भी परेशानी हो तो इत्मीनान से हाथ खड़ा कीजिए और खड़ा हो जाइए। अपना क्वेश्चन इत्मीनान से पूछिए, कोई धरफरी नहीं है, आप पूछिए, हम आपको बता देंगे। सिर्फ ये प्रॉब्लम आपका नहीं होगा, ऑनलाइन भी जो पढ़ रहे हैं लोग उन सबको भी दिक्कत होती है। तो यदि आप क्वेश्चन करेंगे तो मेरे दिमाग में आ जाएगा ना कि बच्चा लोग कहाँ फंस रहा है। वैसे हमको पता रहता है कि आप कहाँ फंसते हैं, और इसीलिए आप जहाँ फंसने का प्रयास आपका आपको लगता है कि जहाँ हम उलझ रहे हैं वहाँ हम तुरंत आपको क्लियर कर देते हैं। तो आपको मौका तो वैसा मिलेगा नहीं, लेकिन फिर भी कभी भी मन में कोई क्वेश्चन आया तो बिल्कुल बिना लजाए शरमाए, विदाउट एनी हेजिटेशन आप खड़ा हो जाइए और पूछिए। और एक बात सुन लो, पढ़ाई लिखाई के मामले में ना लाज शर्म को धो के पी लेना है, एकदम बेलज बन जाओ पढ़ाई लिखाई के मामले में। लेकिन आजकल का जनरेशन का क्या है ना, जिस मामले में शर्म आनी चाहिए उस मामले में शर्म नहीं आती है, और जिसमें लजाना नहीं चाहिए उसमें बहुत ही लजाता है। हम पढ़ाए और ये मान लो कोई पॉइंट नहीं समझा तो उसके मन में ख्याल आएगा कि ये क्वेश्चन हम पूछेंगे तो सर क्या सोचेंगे, लड़की लोग बैठी हुई है वो क्या सोचेगी मेरे बारे में, लड़की लोगों को लगेगा लड़का लोग क्या सोचेगा मेरे बारे में। अरे तुम्हारे बारे में कोई कुछ नहीं सोचेगा, उतना सोचने का फुर्सत किसी को नहीं है। और सोचिए लिया तो कौन सा तीर मार लिया रे, हाँ सोचा नहीं आता है, हाँ नहीं आता है। अरे कम से कम पूछोगे तो कम से कम कुछ सीख तो जाओगे। आदत डालिए पूछने का। यहाँ हम लिखते हैं कक्षा, यहाँ लिखते हैं अधिकतम इलेक्ट्रॉन, जिसका फॉर्मूला भी तुरंत बताया गया ना, टू एन स्क्वायर। और यहाँ पर हम लोग लिखते हैं क्षमता। हम लोग जनरली इसको रेंज में ले लेते हैं। जब एन का मान एक हम लिखें, इसका मतलब ये पहला कक्षा को सूचित करता है। बताइए two into one square two हो जाएगा, यानी तुम किसी भी हाल में पहला कक्षा में दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन मत डालना, क्योंकि बोर ब्यूरी ने कहा कि किसी भी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या टू एन स्क्वायर होता है। पहला कक्षा के लिए एन का मान एक और टू इंटू एक का स्क्वायर करेंगे तो टू आएगा, यानी पहला कक्षा में दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा। लेकिन दो से कम रह सकता है, नहीं रह सकता है, लेकिन दो से ज़्यादा नहीं रह सकता है। तो इसका रेंज हो जाएगा ज़ीरो से लेके टू, क्योंकि रेंज का मतलब ही होता है कि कहाँ से कहाँ तक रहेगा। इस क्लास में जो जिस हॉल में आप बैठे हुए इसमें 400 बच्चा बैठता है, इसका मैक्सिमम कैपेसिटी 400 स्टूडेंट्स का है। सत्तर बेंच लगा हुआ है, सब पर सात सात को बच्चा बैठता है, यदि बहुत ज़्यादा टाइट होता है तब। ओवरऑल नॉर्मली चार सौ बच्चा बैठ जाता है, बाद बाकी बीच में भी जगह रह जाता है, बाद में भरता है तो टूल टूल लेके बैठता है। तो ये इसका रेंज हुआ, सॉरी ये इसका मैक्सिमम कैपेसिटी हुआ कि ये 400 बच्चे के लिए जगह है। लेकिन कम से कम कितना बैठ सकता है? खाली भी तो क्लास रह सकता है, सिर्फ हम ही नजर आए। यानी इस क्लास का जो रेंज है वो कहाँ से कहाँ तक है? Zero to four hundred. Maximum चार सौ रहेगा, चार सौ एक नहीं हो सकता है, लेकिन तीन सौ निन्यानवे हो सकता है, तीन सौ हो सकता है, दो सौ हो सकता है, दो हो सकता है, एक हो सकता है, नहीं हो सकता है। ठीक इसी प्रकार जब एन का मान हम दो लेंगे, ये किस कक्षा के लिए? कक्षा का संख्या दूसरा हुआ तो एन का मान दो, तो ये हो जाएगा दो गुना दो का स्क्वायर, ये हो जाएगा आठ, और ये हो जाएगा जीरो टू एट। यानी दूसरा कक्षा में आठ से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं रह सकता है। एन का मान तीन ले तो दो गुना तीन का स्क्वायर, तीन तिया नौ, नौ दूना अट्ठारह, ये जीरो दो से अट्ठारह। एन का मान चार ले लो आप, दो गुना चार का स्क्वायर चार चौक सोलह दूना बत्तीस, यह हो जाएगा zero to thirty two. N is equal to five, two into five का square, five into five twenty five into two fifty, ये हो जाएगा zero to fifty. N is equal to six, two into six का स्क्वायर, ये हो जाएगा सेवेंटी टू और रेंज हो जाएगा सेवेंटी, जीरो से सेवेंटी टू। और एन का मान सात, टोटल सातें ऑर्बिट होता है, जान रहे हो सब? नहीं जानते हो तो जान लो, किसी भी परमाणु में अधिकतम कक्षा अभी तक जो पाया गया है वह केवल सात ही है, इसीलिए सात पर ले जाके हम इसको रोक रहे हैं। सत सते उनचास दूना अंठानवे, ये रेंज हो जाएगा जीरो टू नाइन्टी एट। यानी इसका ये मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ कि प्रथम कक्षा में दो अधिकतम, दूसरा में आठ, तीसरा में अट्ठारह, चौथा में बत्तीस, पांचवा में पचास, छठा में बहत्तर और लास्ट में अंठानवे। ये मैजिक नंबर है बाबू, इसको याद कर लेना आप। वैसे ये निकला कहाँ से ये तो पता चला ना तुमको, टू एन स्क्वायर पर हम निकाले हैं कि किस कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन रहेगा। अब आप जल्दी से इस टेबल को पूरा कर लीजिए तो फिर हम आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। अभी रूल टू नहीं आ रहा है, अभी रूल वन आया है। अच्छा अभी जो लिखे थे तुम लोग, सुनो तो एक मिनट रुको रुको। अभी जो लिखा था इस सिद्धांत के अनुसार पहला बात लिखा था ना, तो एक से पहले ना उसको एक मत लिखो, लिखो रूल वन। मतलब एक जो लिखे हो ना उसको सिर्फ एक मत लिखो, उसको लिख दो रूल वन।
ये पहला रूल है, लिख लीजिए सब लोग। और ये टेबल जल्दी से ड्रॉ कर लीजिए आप। और एक बात सुनो, जो भी लोग पढ़ रहे हो, तुम क्लास में बैठ के पढ़ो या ऑनलाइन पढ़ो, बाबू पेशेंस रखना, थोड़ा तुमको धैर्य बनाए रखना पड़ेगा। केमिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है ना जिसमें तुम धरफड़ा गया या हम धरफड़ा गए, दोनों में से कोई एक धरफड़ाएंगे, समझ में तुमको नहीं आएगा, तुमको बहुत नुकसान हो जाएगा। इसीलिए धीरज रखिए आप, ऐसा कोई बात नहीं जो आपको समझ में नहीं आएगा। पढ़ा देंगे और समझ में नहीं आएगा तो, तो फिर हम, हमारा तब तो कोई मतलब ही नहीं रह जाता है। उतारिए जल्दी से। चलो देखो, इसको मिटा देते हैं। अच्छा ये बताइए आप कि किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितने के बराबर होती है? किसी भी परमाणु में कितना इलेक्ट्रॉन होता है? उसके परमाणु संख्या के बराबर। जैसे हाइड्रोजन के एक परमाणु में इलेक्ट्रॉन की कितनी संख्या होगी? क्यों होगा एक? क्योंकि हाइड्रोजन परमाणु का परमाणु संख्या एक होता है। अच्छा, नियन में कितना परमाणु हो, कितना इलेक्ट्रॉन होगा नियन के एक परमाणु में? दस, क्योंकि नियन का एटॉमिक नंबर दस है। तो किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉन की कुल संख्या कितनी है, यह उसके परमाणु संख्या के बराबर होता है। जैसे हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन होगा, हीलियम में दो इलेक्ट्रॉन होगा, लिथियम में तीन इलेक्ट्रॉन होगा, पोटेशियम ये बेरिलियम में चार, बोरोन में पाँच। बात समझ में आ रही है आपको? तो किसी भी परमाणु के कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को लिखने के लिए यह जानना बेहद जरूरी है कि उस परमाणु की परमाणु संख्या कितनी है। और आप लेक्चर वन देखिएगा ना, तो लेक्चर वन में परमाणु का परमाणु संख्या और परमाणु भार ये सब बताया हुआ है, लिखा हुआ है। यदि आपको किसी भी तरह का परेशानी होता है तो शारदा डिजिटल ऐप पर देखिए, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। या फिर आप बात कीजिए, बात करने के लिए नंबर यहाँ दिया हुआ है, इस नंबर पर बात कीजिएगा तो हो जाएगा। जिसको नंबर नहीं है नंबर नोट कर लीजिए आप, कैसे आप ऐप से जुड़ सकते हैं। SHARDA digital app, SHARDA digital ये ऐप का नाम है, पूरा कैपिटल है। इस ऐप के थ्रू पढ़िएगा, सब आपको सारा लेक्चर पीछे का मिल जाएगा टोटल। दिक्कत होगा तो कॉल कीजिए।
hindi मीडियम में, एलेवेंथ hindi मीडियम में हो ना तो बैच कोड ये तुमको डालना पड़ेगा, कैम hindi मीडियम। वहाँ पर कोड मांगेगा, जब आप ऐप डाउनलोड कीजिएगा ना तो कोड मांगेगा, ये कोड डालना। जो लोग जानकारी में जिनको नहीं है वो आप नोट कर लीजिए, मिटा रहे हैं इसको। देखो अब आगे, चलिए सुनिए इधर, अब हल्ला बंद कीजिए प्लीज़। अब हम लोग कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, ठीक है। हम इधर लिखेंगे परमाणु और इधर हम लोग लिखेंगे कक्षा की संख्या। हम n बराबर जब भी एक लिखें ना तो तुम समझ लो कि हम पहला कक्षा की बात कर रहे हैं, और n बराबर दो लिखें तब, और n बराबर तीन लिखें तब। हम लिखने के तो का तो सात कक्षा तक लिख सकते हैं, लेकिन हाइड्रोजन वगैरह में एक ही पर कक्षा होता है तो ज़्यादा कक्षा लिखने की अभी ज़रूरत नहीं है। और आप भी ये जो हम लाइनिंग कर दिए ना, ये लाइनिंग मत करना, ये वाला लाइनिंग मत करो, इसको हटाओ। ये करोगे तो बाद में परेशानी, कोई भी लाइनिंग मत करना, नहीं तो बाद में दिक्कत होगा, क्योंकि बीच बीच में ना ये टेबल कट हो जाता है, क्योंकि बीच बीच में रूल आ जाता है। हो सकता है तुम पहले ही चार पांच लाइन लंबा लाइन चढ़ा दो तो लगेगा क्या कि बीच में कुछ छूट गया है। सुनिए, परमाणु यदि हम हाइड्रोजन लें तो इसका परमाणु संख्या केवल एक होता है, इसमें केवल एक इलेक्ट्रॉन है। बताओ ये किस कक्षा में जाएगा? तो पहला कक्षा यही हुआ ना। अच्छा, पहला कक्षा का नाम के होता है जानते हो? दूसरा का L M N O P Q आगे ये होता है। हीलियम का परमाणु संख्या दो, तो ये हो जाएगा दो। लिथियम का तीन, ये हो जाएगा तीन। काहे नहीं होगा तीन? क्योंकि किसी भी परमाणु के पहला कक्षा में दो से अधिक इलेक्ट्रॉन नहीं रह सकता है, इसीलिए ये गलत है। अकॉर्डिंग टू बोर ब्यूरी ये गलत हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में हमको क्या करना पड़ेगा? दो और एक। अब आप बताइए कि हाइड्रोजन परमाणु में कितना कक्षा होगा? एक। हीलियम परमाणु में कितना कक्षा होगा? एक ही ना कक्षा होगा रे। उस कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या होगी दो। अब बात समझ में आ रही है? लिथियम परमाणु में कितना कक्षा होगा? दो। पहला कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन और दूसरा कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन। कोई दिक्कत है इसमें? अब देखो, लिथियम के बाद आता है बेरिलियम चार। जल्दी जल्दी बताओ तो। दो दो। बोरोन का दो तीन। यहाँ तो हम तीन कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं। दूसरा कक्षा, दूसरा कक्षा का मैक्सिमम कैपेसिटी आठ ना होता है, इसका मैक्सिमम कैपेसिटी दो, इसका मैक्सिमम कैपेसिटी आठ, इसका मैक्सिमम कैपेसिटी अट्ठारह। तो इसमें आप तीन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
कार्बन का होता है छः, दो, चार। अब बात समझ में आ रहा है? आपको नहीं लगता है कि आप आगे खुद भी लिख सकते हो? लेकिन रुकिए, अभी आप लिखना मत। अब कुछ कुछ बात हम बताते हैं। अब इसी इसी ट्रेंड पर अपना लिखते चलोगे आगे तुम। हम उधर लिखते हैं। बोरोन के बाद आता है कार्बन के बाद नाइट्रोजन। बोलो, दो, पाँच। इसके बाद जल्दी जल्दी बोलो। ऑक्सीजन, दो, छः। फ्लोरीन, दो, सात। नियन, इसका एटॉमिक नंबर दस होता है। दो, आठ। सोडियम, दो, नौ करने में क्या दिक्कत है? क्योंकि सोडियम में ऐसा करने पर सोडियम में केवल दो एक कक्षा हो पाया ना। पहला कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन और दूसरा कक्षा में नौ हो गया, जबकि किसी भी परमाणु के दूसरा कक्षा में नौ से ज़्यादा आठ से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं रह सकता है। तो ये ट्रांसफ़र कर जाएगा अगला कक्षा में और ये नौ नहीं होके आठ हो जाएगा और ये हो जाएगा एक। अब तुम हमको एक बात बताओ कि सोडियम परमाणु में कुल कितना कक्षा होगा? तीन कक्षा होगा। सोडियम परमाणु के सबसे बाहरी कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन होगा? एक। और बाहरी कक्षा के इलेक्ट्रॉन को ना संयोजी इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। ये सब बात तुम रासायनिक बंधन पढ़ोगे तो वहाँ बताया जाएगा और ये सब बात बहुत बेहतर तरीके से वहाँ समझाया जाएगा। इसी इलेक्ट्रॉन की संख्या पर किसी परमाणु की संयोजकता निर्भर करती है। तो आगे ये सब यदि नहीं पढ़ाना, देखो इलेक्ट्रॉनिक Configuration पूरे chemistry का चाबी है और पूरा chemistry यदि ताला है तो ये इलेक्ट्रॉनिक Configuration उसका चाबी है। और ताला यदि खोलना चाहते हैं तो चाबी आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। और यदि ये नहीं आया तो समझ लीजिए आप गए। सिर्फ कक्षा में ही नहीं बल्कि उपकक्षा वाला इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी, कक्षक वाला इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी, मतलब सारा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपको आना चाहिए। सुनिए अब, अभी सुनो, अभी लिखो मत, क्यों लिखते हो? टाइम पूरा दिया जाएगा, आप काहे परेशान है? पाँच मिनट अब हम छोड़ देंगे, अभी आज नहीं लिखाएंगे आप कुछ। पहले आप पूरी बात सुनिए। जिस परमाणु के बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होता है वह अक्रिय गैस होता है, वह किसी के साथ अभिक्रिया नहीं करता है। कोई ऐसा अक्रिय गैस आपको दिख रहा है यहाँ पर? कौन दिखा? नियन। तो हम जरूर कहेंगे कि यह अक्रिय गैस है। तो इसके बगल में हम लोग यहाँ राइट साइड में इस जगह पर आठ के आठ के ठीक बगल में यहाँ पर हम लोग ब्रैकेट में लिख लेंगे नोबेल गैस। ये नोबेल गैस कुछ इस तरह से।
यहाँ पर हम नोबेल गैस लिख सकते हैं। अब एक बात बताओ, हीलियम है ना, हीलियम के बाहरी कक्षा में कितना कितना इलेक्ट्रॉन है? दो। एकमात्र ऐसा नोबेल गैस जिसके बाहरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होता है, बाकी सब नोबेल गैस के बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होता है। तो ये भी एक नोबेल गैस। तुम जिसको हिंदी में यदि लिखना चाहते हो तो इसी को हम लोग कहते हैं अक्रिय गैस। इसी का इंग्लिश में एक और नाम है इनर्ट गैस, इसको इनर्ट गैस भी बोला जाता है। सुनो, अभी तक तुमको कुल कितना परमाणु दिख रहा है बोर्ड पर जिसमें केवल एक कक्षा है? बोलो। दो गो परमाणु, हाइड्रोजन और हीलियम। ऐसा कितना परमाणु दिख रहा है जिसमें केवल दो गो कक्षा है? देखो, दो गो कक्षा वाला ये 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 सब यहाँ तक, यहाँ तक देख लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी टोटल आठ तत्व है जिसमें केवल दो कक्षा है। अब यहाँ से कितना कक्षा वाला शुरू हो गया? अब यहाँ पर हमको क्या लिखना पड़ेगा? मैग्नीशियम, जिसका एटॉमिक नंबर बारह होता है, दो आठ दो, इसमें भी तीन को कक्षा है। तुम लोग थोड़ा बहुत तो आवर्त सारणी पढ़ा होगा। आवर्त सारणी में दो गो वर्ड जरूर सुना होगा, वर्ग और आवर्त। सुने हो? आधुनिक आवर्त सारणी में कितने वर्ग हैं? अठारह। और आवर्त कितने हैं? सात। किस आवर्त में कौन तत्व होगा ये इस बात पर निर्भर करता है कि उस परमाणु में कक्षा की संख्या कितनी है। जिस परमाणु में कक्षा की संख्या जितनी होती है उस वह उसी आवर्त में रहता है। जैसे हाइड्रोजन में एक कक्षा है तो यह पहला आवर्त में होगा, हीलियम में एक कक्षा है पहला आवर्त में होगा। अरे कक्षा तो एक ही है ना, उसमें इलेक्ट्रॉन दो है। लिथियम में दो कक्षा है, पहला कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा में एक, यह निश्चित रूप से दूसरा कक्षा, दूसरा आवर्त का तत्व होगा। इसमें भी दो कक्षा है, तो जिसमें जिसमें दो कक्षा है वह सब दूसरा आवर्त में होगा। ये किसमें होगा? तीसरा आवर्त में। ये भी किस किस आवर्त में होगा? इस तरह से यदि तुम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सीख जाओगे तो तुमको पता चलने लगेगा धीरे धीरे आवर्त सारणी का। अब देखो धीरे धीरे तुमको यहाँ से ये सब बात तुम जब समझोगे ना तो तुमको CHEMISTRY नज़र आने लगेगी, और जब नज़र आने लगेगा ना तो तुम उसको पकड़ने का प्रयास करोगे, उसके लिए पढ़ोगे, और पढ़ोगे तो सफल हो जाओगे। और जो चीज़ नज़र ही नहीं आएगा उसके जिसके लिए तुम प्रयास ही नहीं करोगे, क्या उसको वो तो कभी तुमको समझ में आ पाएगा? इस सीक्वेंस में पढ़िए, आपको कहीं भी परेशानी नहीं होगी। आज बस स्टार्ट हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ख़त्म नहीं हुआ है। आप लिख लीजिए इसको।
और आपका होमवर्क है, पता है क्या होमवर्क है? ये बारह तक हम लिखे हैं ना? नहीं, तुम बस बस अट्ठारह तक लिख के आओगे। बस अट्ठारह, सुन लो, अट्ठारह से एक कदम भी आगे मत बढ़ना, तुमसे गलती हो जाएगी। समझ गया? और ये बात हम मजाक के रूप में नहीं बोल रहे हैं, तुम आगे बढ़ोगे तो मिस्टेक करोगे, इसीलिए अट्ठारह बोले तो बस अट्ठारह पर ही रोक देना पेन, नहीं तो तुम्हारा अगला पूरा टेबल गलत हो जाएगा। और तुम यदि फेर बना रहे हो तो कट कट कुट करोगे तो गंदा हो जाएगा ना ये चीज़। तो जितना कहें अभी उतना ही कीजिए, अभी एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो आपका होमवर्क है अट्ठारह तक आप पूरा करके आएंगे। आज का क्लास बस यहीं तक। कल टीचर्स डे है, लेकिन फिर भी आपका क्लास है, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत कम है लॉकडाउन की वजह से। तो आप लोग आइए, कल क्लास होगा।